नमस्कार प्यारे साथियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने परिवार SSC Adda 247 पर। मैं शानू रावत एक बार पुनः आप सभी के सामने बेटा जी हाजिर हूं पढ़ने पढ़ाने की इस बड़ी प्यारी सी महफिल में, जिसमें कि मेरे दोस्त आज हम बिल्कुल जीरो से अपनी इंग्लिश की शुरुआत कर रहे हैं। और जैसा कि आप टैगलाइन में स्टार्टिंग में ही देख चुके हैं कि अब की बार आखिरी बार, यानी कि मेरे दोस्त अब की बार जो ये आपके सामने मैं अपने सेशंस की शुरुआत कर रहा हूं, जिसकी पहल मैं आज से करने जा रहा हूं, ये कुछ ऐसे सेशंस होंगे जिसमें कि आपको इंग्लिश एक पीक लेवल तक जो है देखने को मिलेगी। साथ ही साथ मैं आपको जो इंग्लिश कवर करवाते हुए चलूंगा। अब की बार मेरे प्यारे मित्रों, मैं आपको पहले सारे कंसेप्ट सिखाऊंगा, फिर उसके बाद आपको जो क्वेश्चंस पर लेकर के चलूंगा। ये नहीं होगा कि बार बार हम केवल और केवल क्वेश्चंस पर ही बातें कर रहे हैं, नहीं मेरे भाई। अब की बार जो बेटा जी हमारी बात होगी बिल्कुल जीरो से लेकर टॉप लेवल तक होने वाली है, और जिसमें कि मैं आपको सब कुछ ऑलमोस्ट कवर करने का जो है प्रयास यहाँ पे करूंगा। बहुत प्यारा सेशन होगा, हर दिन सेशन होगा, टाइमिंग हमारी सेम रहने वाली है, वही अपनी शाम को पाँच से छः बजे। तो जल्दी से आ जाओ प्यारे साथियों, आपको डेली जो कमर कस के तैयार हो जाना, क्योंकि अब जो आप यहाँ पर सीखने जा रहे हैं अब वो केवल और केवल क्वेश्चन ही नहीं होंगे, केवल प्रैक्टिस सेशन नहीं होगा, बल्कि बेटा जी यहाँ पर अब आपका जो लर्निंग सेशन भी रहने वाला है। यानी कि कहने का मतलब ये होने वाला है कि अब मैं आपकी एक तरीके से कंप्लीट इंग्लिश को जो है प्रिपेयर कराने वाला हूँ यूट्यूब पर अपने सभी दोस्तों के लिए। और ये जो मेरी क्लास है ये आपकी सभी एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल होने वाली है। प्री प्लस मेंस लेवल तक का कंटेंट मैं इसमें आपको जो देने जा रहा हूं। यानी कि यदि आप तैयारी सीजीएल की कर रहे हैं, सीपीओ की कर रहे हैं, सीएचएसएल की कर रहे हैं, एमटीएस की, जीडी, किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं जिसमें कि आपकी इंग्लिश आ रही है, उस एग्जाम में बेटा जी आपके लिए क्लास बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो जल्दी से आओ मेरे प्यारे मित्रों, करता हूँ क्लास की शुरुआत। हो चुका है आगाज, हो चुका है आगाज, रण की तैयारी है और जीत उसी की होगी लाडली जिसका संघर्ष अभी आज जारी है। तो चलिए अपने संघर्ष की शुरुआत करते हैं। अपनी जो आज की बड़ी प्यारी सी जबरदस्ती क्लास है इसकी बेटा शुरुआत करने जा रहा हूँ। एकदम जीरो पे रहूंगा आज और जीरो से बेटा अपने साथ में आपको लेते हुए आगे बढ़ूंगा। ठीक है, ये क्लास सभी के लिए हेल्पफुल होगी, रिपीटर बच्चे के लिए भी, फ्रेशर बच्चे के लिए भी, क्योंकि रिपीटर को नई कंटेंट मिलते चले जाएंगे, कंसेप्ट मिलते चले जाएंगे, और जो अपना फ्रेशर बच्चा है उसको एकदम जीरो पर चीजें जो देखने को मिलेंगी। ठीक है, आओ मेरे प्यारे मित्रों जल्दी से आ जाओ। चलो बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। सर मेरा एमटीएस का बहुत अच्छा एग्जाम हुआ सिर्फ आपकी वजह से। अरे थैंक यू वेरी मच बेटा, थैंक यू वेरी मच. चिंता ना करो, आपके सभी एग्जाम्स बहुत अच्छे होंगे। जिसमें भी आपकी इंग्लिश आ रही है, आपकी इंग्लिश आपकी जो है सिलेक्शन के अंदर बाधा नहीं बन सकती, ये मेरा आपसे वादा है। ठीक है, आपके सिलेक्शन में इंग्लिश कभी भी दीवार नहीं बनेगी, समझ रहे हैं? आपका हंड्रेड परसेंट अब की बार सिलेक्शन होगा यदि आप ईमानदारी के साथ, शिद्दत के साथ बेटा जी पढ़ाई करते हैं तो। मेरे प्यारे मित्रों, सबसे पहली चीज मैं आपसे बात करना चाहूंगा कि जब भी कभी बात इंग्लिश की आ जाए, जब भी कभी बात आप किसकी कर रहे हैं बेटा जी, आप बात इंग्लिश की कर रहे हैं, तो इंग्लिश के लिए बेटा दो बातों का विशेष ध्यान रखें। इंग्लिश स्पेशली बेटा कॉम्पिटिटिव इंग्लिश जो हमारी है वो बेटा तीन पिलर्स पर टिकी हुई है, ग्रामर, वोकैब और आपका कॉम्प्रिहेंशन। ठीक है, जो पूरी पूरी हमारी इंग्लिश है वो तीन पिलर्स पर टिकी हुई है, ग्रामर, वोकैब और कॉम्प्रिहेंशन। आपको तीनों पर अपना जो है बढ़िया से एक तरीके से बोलूं तो बेटा आपकी बहुत मजबूत पकड़ होनी चाहिए यदि आप बहुत अच्छा करना चाहते हैं इंग्लिश में। इन तीनों को कवर करने के लिए बेटा जी कहीं ना कहीं जो सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है वो है बेटा आपकी ग्रामर। जिस बच्चे की ग्रामर क्लियर होगी उसी को बेटा बढ़िया से वोकैब याद होंगी, वही बच्चा वोकैब को समझ पाएगा, वही वोकैब के खेल को समझ पाएगा। क्योंकि एग्जामिनर हल्का हल्का सा चेंज करके प्रोफाइल बदल देता है, शब्द सेम रहेगा लेकिन उसकी प्रोफाइल बदल दी जाती है, इसी वजह से हमें उस वर्ड में हवा नहीं लगती। तो बेटा जी मैं आपके सामने स्टार्टिंग अभी ग्रामर से कर रहा हूँ, ग्रामर में बिल्कुल जीरो से मैं आपकी शुरुआत कर रहा हूँ आज। ठीक है, ये जो मेरी क्लासेज होंगी इसमें मैं कोशिश करूंगा कम से कम पीपीटीज का यूज करने की, क्योंकि मैं आपको बेटा पढ़ाऊंगा, दिल खोल के पढ़ाऊंगा यहाँ पर, ठीक है ना। पीपीटीज की मदद से ऐसा नहीं केवल आपको मैं क्वेश्चंस ही प्रैक्टिस करा के निकल गया, आपको जो वास्तविक इंग्लिश है वो सिखाऊंगा भाई। हो सकता है क्लास थोड़ी स्लो स्लो जाए, स्लो इसलिए जाएगी बेटा क्योंकि वास्तविक इंग्लिश सीखने में आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा। ठीक है, ऐसा नहीं कि एक क्लास में मैंने आपका टॉपिक कवर कर दिया, हो ही नहीं सकता ऐसा। इंग्लिश के अंदर कोई भी टॉपिक नहीं है जो केवल एक घंटे में कवर होता हो। हर टॉपिक के अंदर अपनी डेप्थ है, हर टॉपिक अपने आप में मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पूरी इंग्लिश बेटा एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है। समझ रहे हैं? कहने का मतलब यह, यदि आपने बेटा जी नाउन चैप्टर सीखा है तभी आप प्रोनाउन सीख सकते हैं, जिसको नाउन और प्रोनाउन आते हैं वही बेटा सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट सीख सकता है। जिसको मेरे प्यारे बच्चे आपका नाउन, प्रोनाउन और सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की नॉलेज है वही फिर आर्टिकल पे काम कर पाता है। जिसको आर्टिकल आता है वही डिटर्मिनर सीख सकता है, जिसको आर्टिकल और डिटर्मिनर दोनों बढ़िया वाले आते हैं वही बेटा एडजेक्टिव पे कुछ कर सकता है। जिसको बची हुई सारी सारी पार्ट्स ऑफ स्पीच आती है वो बेटा हमारे कंजंक्शन पर अच्छा खासा काम करता है। जिसको कंजंक्शन तक की नॉलेज होगी फिर बेटा जी वो बढ़िया से अपनी प्रेपोजिशन लगा पाएगा। और जिसको प्रेपोजिशन लगानी आ गई, यानी कि बची हुई सारी पार्ट्स ऑफ स्पीच लगानी आ गई, उनकी सबकी क्लियरिटी उस बच्चे को आ गई बेटा, वही फिर बढ़िया से एडवर्ब पे काम करता है। और जिसकी पूरी पार्ट्स ऑफ स्पीच क्लियर है, जिसका बेसिक एकदम पूरा हो चुका है, जिसने पार्ट्स ऑफ स्पीच को जबरदस्त तरीके से बेटा सीख लिया, फिर वही जाकर अपने tense में दमखम जो है दिखा पाता है। तो अब मैं शुरुआत आपके सामने tense की कर रहा हूं, लेकिन मैं इस tense के साथ इतने बारीकी से आपको लेकर के आगे बढ़ूंगा कि आपको खुद से सारी चीजें समझ में आनी शुरू हो जाएंगी। ठीक है जी, चलो बिल्कुल बेटा मेरा आशीर्वाद आप सभी के साथ है, बिंदास रहो, खुश रहो, कोई परेशानी आपको नहीं आने वाली। प्यारे बच्चों, इंग्लिश के अंदर मैंने आपको बताया तीन हमारे पिलर्स होते हैं, ग्रामर, वोकैब, कॉम्प्रिहेंशन। बेटा हम जो आज बात करने जा रहे हैं बेटा ग्रामर पे बात करने जा रहे हैं। ठीक है, ग्रामर भी बेटा हमारी दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी? एक तो हमारी होती है बेटा फंक्शनल ग्रामर, एक तो हमारी कौन सी होगी फंक्शनल ग्रामर, ठीक है जी। और second is our descriptive grammar, second is our descriptive grammar, ठीक है जी। ग्रामर के हमारे दो पिलर हुए इंपॉर्टेंट पिलर जो है बेटा, कौन कौन से? फंक्शनल ग्रामर, हमारी डिस्क्रिप्टिव ग्रामर। फंक्शनल ग्रामर बेटा वो ग्रामर होती है जिसके अंदर आप केवल और केवल एक शब्द पे फोकस करते हो, समझ रहे हो बेटा, you focus on your single word. जब भी कभी बेटा हम एक एक शब्द पे ध्यान देते हैं वो हमारी फंक्शनल ग्रामर होती है। प्यारे बच्चों डिस्क्रिप्टिव ग्रामर वो होती है जिसमें कि हम चीज़ों को डिस्क्राइब करते हैं, और डिस्क्राइब करने के लिए आप भी समझ सकते हैं कि एक शब्द में तो बयां किया नहीं जा सकती बातें, तो इसमें बेटा हमें पूरे पूरे सेंटेंस बनाने होते हैं, ठीक है जी। अभी जो प्यारे बच्चों आज मैं आपकी शुरुआत करने जा रहा हूं, मैं बेटा डिस्क्रिप्टिव ग्रामर से शुरुआत करूंगा। यूट्यूब पर आपको सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप पढ़ाऊंगा। पहले स्टार्टिंग के कुछ दिनों तक कम से कम कम से कम मैं आइडिया तो नहीं कह सकता, लेकिन कम से कम सात से आठ दिनों तक बेटा आपको बढ़िया वाला tense सिखाऊंगा। tense के बाद बेटा फिर आपको जो है मैं वॉइस, tense के लास्ट वाले दिन बेटा आपको क्वेश्चन टैग, tense के दौरान ही बेटा आपको कंडीशनल्स, ठीक है, और इसी के साथ साथ बेटा जी tense के साथ साथ बेटा जैसी वॉइस हो जाएगी तब लाडले नरेशन। और ये क्लास मैंने अपने उन सभी विद्यार्थियों के लिए जो है समर्पित की है, या फिर उन सभी विद्यार्थियों के लिए मैंने बेटा जी क्लास अपनी लगवाई है। आपने देखा होगा कल क्लास नहीं हो पाई थी, टाइम टेबल पूरा डिस्टर्ब था, ये क्लास संभव ही नहीं हो पा रही थी, लेकिन मैं स्पेशली रिक्वेस्ट किया हूँ और मैं थैंक्स करूंगा अपनी मैनेजमेंट टीम को जिन्होंने फिर से मुझे अपॉर्चुनिटी दी है कि भाई आप अपने स्तर पर अपना टाइम स्लॉट कंटिन्यू कर सकते हैं। तो बेटा ये क्लास आपकी कंटिन्यू रहेगी और ये क्लास मैंने अपने उन सभी विद्यार्थियों के लिए समर्पित कर दी कि जो कि हमारे पेड बैच में नहीं आ पाते, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपकी सारी चीजें क्लियर करने वाला हूँ, स्टेप बाय स्टेप चीजें यहाँ पे भी चलेंगी, ठीक है दोस्त। हर चीज कवर करवाऊंगा, ग्रामर भी, वोकैब भी और कॉम्प्रिहेंशन भी, और वास्तविक इंग्लिश बेटा आपको मैं यहाँ पे दूंगा, ठीक है दोस्त। तो अभी जो मैं आपके सामने आज शुरुआत कर रहा हूं बेटा, मैं आज आपके सामने सेंटेंस से शुरुआत करूंगा। सेंटेंस यानी बेटा आपका tense, ठीक है जी। सेंटेंस यानी बेटा वाक्य। वाक्य होता क्या? A group of word which has its complete sense is so called a sentence. शब्दों का एक ऐसा समूह बेटा जिसके पास अपना कंप्लीट सेंस है, उसी को आप बोलते हो सेंटेंस, ठीक है जी। फंक्शनल ग्रामर बेटा वो ग्रामर होती है जिसके अंदर बेटा आप पार्ट्स ऑफ स्पीच सीखते हो। क्या सीखते हो मेरे प्यारे बच्चों? आपकी पार्ट्स ऑफ स्पीच सीखते हो। पहले आपको ये सिखा दूं, फिर उसके बाद इसको सिखाऊंगा, ठीक है जी। तो बात करने शुरू करूं बेटा जी, चलो अब देखना मजा बेहद आएगा बेटा, बेहद मजेदार टॉपिक होगा अगर दिल से सुन लिया तो। और बहुत सारी आपकी मिथ भी क्लियर कर दूंगा, जो बच्चे आज तक कहते हैं ना सर हमें आज तक ये समझ में नहीं आया tense चैप्टर क्यों बनाया, सर tense चैप्टर आखिरकार कैसे काम करता है, सर सेंटेंस बदले कैसे जाते हैं, सर हमें तो इसकी ट्रांसफॉर्मेशन आज तक समझ में नहीं आई, सर हमें तो इसमें एरर कभी पकड़ में ही नहीं आती। बेटा वो सारी चीजें आज क्लियर होंगी, ठीक है। आज तो इकट्ठी नहीं हो सकती, सोचो आज सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे आने वाले पांच से छह दिन में। जब तक tense चैप्टर चलता है तब तक ये मान के चलो कि आपको <clears throat> इंग्लिश में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बेटा डिस्क्रिप्टिव ग्रामर यानी बेटा आप डिस्क्राइब करोगे, ठीक है जी, डिस्क्राइब करने का बेटा आप काम करने वाले हैं। तो आज जो हम सीखने जा रहे हैं बेटा, आज हम सीखने जा रहे हैं बेटा tense. क्या सीखने जा रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों? हम सीखने जा रहे हैं tense चैप्टर। ठीक है, सबसे फर्स्ट टॉपिक आज मैं आपके सामने बेटा पढ़ाने वाला हूं, that is our tense. Tense, tense का आपने अक्सर बेटा नाम सुना होगा। tense को बेटा आप ऐसे सुना होगा आपने आज से पहले बेटा, टाइम एंड tense. आपने बेटा जी क्या सुना होगा? टाइम एंड tense. ठीक है जी, tense का पूरा नाम क्या होता है बेटा? टाइम एंड tense होता है। ठीक है, टाइम एंड tense के साथ ही मैं बेटा मैं पैरेलली लेकर के चलना चाहूंगा यहां पर बेटा सेंटेंस को। किसको मेरे प्यारे बच्चों? सेंटेंस को। सेंटेंस आप सभी जानते हैं, सेंटेंस का मतलब होता है बेटा वाक्य, a group of word which has its complete sense is so called a sentence. एक शब्दों का ऐसा समूह जिसके पास अपना कंप्लीट सेंस है, उसी को बेटा हम बोलते हैं सेंटेंस। ठीक है जी, तो टाइम एंड tense को मैंने किसके साथ लिंक किया बेटा? सेंटेंस के साथ लिंक किया। प्यारे बच्चों थोड़ा समझने का प्रयास करना, आपने आज से पहले बहुत बार सेंटेंस को देखा होगा, सेंटेंस सुने होंगे, सेंटेंस बनाए होंगे, और पूरी इंग्लिश ही सेंटेंस पर टिकी हुई है। पूरी पूरी इंग्लिश बेटा किस पर टिकी हुई है लाडले आपकी? इसमें। हाँ बिल्कुल होगी बेटा, डेली क्लास होगी हमारी। प्यारे बच्चों सेंटेंस जो हमारा शब्द है ना, सेंटेंस एक शब्दों का ऐसा समूह है बेटा जो कि मेनली किससे बना है? सब्जेक्ट से, प्लस हेल्पिंग वर्ब से, प्लस बेटा आपका मेन वर्ब से, और बेटा जी आपका ऑब्जेक्ट से। भाई सेंटेंस तो यही होता है दोस्त। सेंटेंस क्या होता है बेटा हमारा? हेल्पिंग वर्ब प्लस बेटा आपकी मेन वर्ब प्लस बेटा आपका subject, that is so called प्यारे बच्चों आपका सेंटेंस। क्या होगा दोस्त आपका? सीधा सीधा ये हो गया आपका सेंटेंस। ठीक है जी, डन। अब देखो थोड़ा सा समझने का प्रयास करना, हल्की सी छोटी सी कहानी सुनो बेटा। जब हमारी पृथ्वी का विकास होना शुरू हुआ था ना सबसे पहली बार, तो आप सभी जानते हो कि जब हमारी पृथ्वी पर विकास होना शुरू हुआ तो बेटा इंसान उस टाइम पे आदि मानव था। आदि मानव से भी अगर मैं पहले चला जाऊं, पूरा पाषाण काल के दौरान मैं लेकर के जाऊं आपको, तो बेटा उस दौरान इंसान क्या था? एक चिंपैंजी की तरह था, गोरिल्ला की तरह था, उसे कुछ नहीं आता जाता था, एक तरीके से जानवर था, पूर्ण जानवर था। आज की तारीख में हम विकसित जानवर है, उस टाइम पे हम बिल्कुल वास्तविक जानवर थे जिसको कुछ नहीं आता था। बट आप सभी ने एक कहावत सुनी होगी, change is the unchangeable law of nature. परिवर्तन ही प्रकृति का अपरिवर्तनीय नियम है, यानी कि चेंजेस हमेशा होते रहेंगे, ये ना आप रोक सकते हैं ना मैं रोक सकता हूं। हाँ, समय के साथ हम अपने आप को अपडेट कर सकते हैं, लेकिन चेंजेस को हम कोई भी नहीं रोक सकते। बात डन है, ठीक है। चेंजेस बेटा होते गए, इंसान का विकास होता गया। जैसे जैसे इंसान का विकास हुआ तो केवल शारीरिक विकास नहीं हुआ, मानसिक विकास भी हुआ। जब मानसिक विकास हुआ तो इंसान ने ये एक जरूरत समझी कि मैं कब तक भाई ऐसे ही कि खा रहा हूं, सो रहा हूं और फिर ऐसे ही जीवन काट के मर जा रहा हूं। इंसान ने सोचा कि भाई ये जो मेरे साथ घटनाएं हो रही हैं, क्यों ना इनका एक रिकॉर्ड हो, मैं भी अपने आप को एक समराइज तरीके से जो रिकॉर्ड अपना मेंटेन कर सकूं, मैं भी अपने आप का एक रिकॉर्ड मेंटेन करूं, समझ रहे हो। तो इंसान के मन में जो विचार आने शुरू हुए, जब जब ये विचार आने शुरू हुए तो इंसान ने देखा कि यार मेरे बच्चे भी हुए थे, उनके बच्चे हुए, मैं भी किसी का बच्चा था, यानी ये सारे के सारे सवाल, ना जाने सैकड़ों सवाल इंसान के मन में आए जब सबसे शुरुआत में इंसान डेवलपमेंट की तरफ बढ़ रहा था तब। तो बेटा इसी डेवलपमेंट की कड़ी में इंसान ने देखा कि यार ये जो मैं घटनाएं कर रहा हूं अगर मैं इसको किसी तरीके से लिख दूं ना तो मेरा काम बन जाए। तो बेटा लिखने के लिए एक भाषा की आवश्यकता पड़ी, भाई लिखने के लिए एक भाषा की आवश्यकता पड़ी। तो भाषा तो बोलने के लिए भी जरूरत पड़ रही थी, इंसान पहले ही बात करता था जैसे हर एक जानवर बात करता है आपस में। तो प्यारे बच्चों उसी लैंग्वेज को अगर उसने रिटन फॉर्मेशन के सेंस में उतारने की कोशिश की, अपने शब्दों को लिखने का प्रयास किया, तो अपने शब्दों को जब उसने लिखा तो जो पूरे पूरे वाक्य बनाए उन्हीं वाक्य को हमने सेंटेंस बोला। अब इनको वाक्य को बनाने के लिए उसके दिमाग में एक बात आई कि यार ये बना तो रहा हूं, इसका कुछ नियम कायदे कानून भी तो हो, मैं कैसे अपनी चीज को सही से रिप्रेजेंट कर पाऊंगा। तो बेटा ये जो सेंटेंस को बनाने के लिए नियम कायदे कानून इंसान ने बनाए, विकास किया, उन्हीं नियम कायदे कानून का बेटा नाम होता है tense. क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? tense. बात समझ पा रहे हो? <clears throat> फिर से सुन लो, जो हम अपनी बात बोल रहे हैं उस बोली गई बात को अगर हम लिखने का प्रयास करें, लिखने का प्रयास करेंगे, इवन if सोचने वाली बात है, जनरली हम सेंटेंसेस बनाएंगे, तो उन सेंटेंसेस को बनाने के लिए जो नियम कायदे कानून आप फॉलो करोगे बेटा, उसी नियम कायदे कानून को हम क्या बोलते हैं बेटा? tense बोलते हैं। क्या बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों? tense बोलते हैं। नियम कायदे कानून का क्या मतलब निकला बेटा? कि आपका कौन सा कार्य कब हुआ इस बात को दिखाने के लिए बेटा आपको किसकी आवश्यकता पड़ेगी? सेंटेंस की। लेकिन इस बात को बनाने के लिए, इस बात को सेंटेंस का रूप देने के लिए आपको किसकी जरूरत पड़ेगी बेटा? tense की। किसकी जरूरत पड़ेगी प्यारे बच्चों आपको? tense की। बात समझ पा रहे हो? आखिरकार अगर मैं आपसे बोलूं tense है क्या, तो बेटा tense अपने आप में यह बताता है कि कौन सा कार्य कब हुआ, इस बात को बताने के लिए हमें किसकी जरूरत पड़ती है बेटा? tense की। लेकिन दिखाने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है प्यारे बच्चों? सेंटेंस की। तो यानी कि दोनों के दोनों एक ही परिवार के सदस्य हैं। टाइम एंड tense की मदद से बनता है हमारा सेंटेंस, और सेंटेंस किसकी मदद से बना? टाइम एंड tense की मदद से। ठीक है जी। मैंने बेटा यहाँ पे टाइम एंड tense के अंदर यहाँ पे एक बात लिखी, tense को सीधा सीधा मैंने लिखा टाइम एंड tense. प्यारे बच्चों आप सभी जानते हो कि जो हमारे टाइम होते हैं, टाइम बेटा तीन होते हैं। टाइम कितने होते हैं बेटा? तीन होते हैं हमारे। कौन कौन से? प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। कौन कौन से बेटा जी? आपका प्रेजेंट टाइम होता है प्यारे बच्चों, पास्ट होता है, और कौन सा होता है दोस्त हमारा? फ्यूचर होता है। ठीक है जी। टाइम एंड tense, ठीक है, टाइम एंड tense बना। अब बेटा अगर मैं इसी tense को, भाई टाइम एंड tense मैंने सेम चीजें लिखी, अगर इसी tense को मैं और ज्यादा तोड़ने की कोशिश करूं, भाई ये तो मैंने इसका एक एक्चुअल नाम लिखा, एक्चुअल नाम क्या tense का? टाइम एंड tense है। लेकिन अगर tense को मैं और बारीकी से तोड़ने का प्रयास करूं तो tense होता है बेटा अपने आप में टाइम प्लस एक्शन। क्या होता है प्यारे बच्चों? Time plus action. Time plus action का जो कॉम्बिनेशन है ना, उसी को हम क्या बोलते हैं दोस्त? उसी को हम बोलते हैं tense. अब टाइम कितने होते हैं ये तो आप सभी को समझ में आ गया कि सर टाइम हमारे टोटल होते हैं तीन, लेकिन बेटा जो एक्शन होते हैं यानी कार्य जो होते हैं, जो हमारे एक्शन है, एक्शन होते हैं बेटा जी हमारे चार। एक्शन कितने होते हैं दोस्त हमारे? चार होते हैं। चार एक्शन कौन कौन से होते हैं बेटा जी? चार एक्शन हमारे सबसे पहले होता है हमारा indefinite action, second is our continuous action, third is our perfect tense action and last is our perfect continuous. कौन सा बेटा? परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। ठीक है जी, तो चार एक्शन तीन टाइम। आप मुझे बताओ तीन की गुना चार में करोगे तो टोटल tense कितने बने बेटा जी आपके? बारह। टोटल tense कितने बन गए प्यारे बच्चों आपके? सीधे सीधे बारह। क्या बने मेरे दोस्त? बारह tense बन गए आपके। तो इस छोटी सी बात को आप समझिए कि जब भी कभी आप अपने सेंटेंस के अंदर कोई भी सेंटेंस बना रहे हो तो वो सेंटेंस किसके दम पे बना है? tense के दम पे बना है। tense क्या है? टाइम प्लस एक्शन का कॉम्बिनेशन। टाइम कितने होते हैं बेटा? तीन। एक्शन कितने होते हैं प्यारे बच्चों आपके? चार। ठीक है जी, तीन टाइम को चार एक्शंस के साथ मिला करके अगर हम देखें तो टोटल कितने संभावित tense बनाए जा सकते हैं? बारह। तो सबसे मेन वजह यह रही कि ये बारह tense जो होते हैं बारह ही क्यों होते हैं, तो उसकी वजह यह है बेटा क्योंकि तीन टाइम चार एक्शन तीनों को मिला के बन गया। गॉट it भाई मैं जब स्टूडेंट था तो मेरे मन में एक सवाल उठता था कि यार ये बारह ही क्यों है, ये चार क्यों नहीं है, ये आठ क्यों नहीं है, ये दस क्यों नहीं है, ये चौदह क्यों नहीं है, ये अठारह क्यों नहीं है? तो उसकी वजह क्या है बेटा आपके तीन टाइम चार एक्शन बन गए आपके ये। दूसरी बात बेटा मेरे, जब भी कभी आपने बनाया सेंटेंस, सेंटेंस के अंदर आई बेटा हेल्पिंग वर्ब और आपकी आई लाडली मेन वर्ब। ध्यान रखना सेंटेंस के अंदर सब्जेक्ट कौन होता है बेटा आपका? डूअर। सब्जेक्ट कौन होता है? डूअर, यानी कार्य करने वाला इंसान, जिसे मैं बोलूंगा आपके लिए हीरो, सेंटेंस का हीरो। बेटा हेल्पिंग वर्ब का काम क्या है? हेल्पिंग वर्ब का काम है प्यारे बच्चों टाइम ऑफ एक्शन दिखाना। सेंटेंस के अंदर हेल्पिंग वर्ब अगर लगाई जा रही है तो क्यों लगाई जा रही है? कि कार्य कब हुआ इस बात को दिखाएगी आपकी हेल्पिंग वर्ब। और मेन वर्ब का काम है बेटा एक्शन को रिप्रेजेंट करना। किसको रिप्रेजेंट करना लाडले? एक्शन को। तो एक्शन डिनोटिंग वर्ड, कि जो आपका एक्शन को दिखाने वाला शब्द है उसको आपने क्या बोला बेटा? मेन वर्ब बोला। और ऑब्जेक्ट क्या होता है बेटा? ऑब्जेक्ट होती है आपकी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन। क्या होती है प्यारे बच्चों आपकी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन। और एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन किसकी होगी भाई? तो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन होगी बेटा वर्ब की। किसकी भाई? वर्ब की। कार्य क्या हुआ, कैसे हुआ, ये जो मतलब वर्ब की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है उसे हम ऑब्जेक्ट बोलते हैं। तो इन सभी चीजों को मिलाकर के हमारा क्या बनता है भाई? सेंटेंस बनता है। क्या बनता है बेटा हमारा? सेंटेंस बनता है। आप मुझे बताओ, <clears throat> आप मुझे बताओ बेटा जी इस बात में भाई हेल्पिंग वर्ब ने दिखाया टाइम, मेन वर्ब ने क्या दिखाया बेटा? एक्शन। तो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं बेटा आपने देखा कि जो हमारा हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों के दोनों वर्ब है बेटा जी, दोनों के दोनों क्या है बेटा आपकी वर्ब है, और दोनों ने क्या दिखाया बेटा? टाइम और एक्शन। और टाइम और एक्शन को मिलाकर के मेरा क्या बन रहा है बेटा? tense. तो वर्ब की स्टडी करना ही बेटा हमारा क्या होता है? tense. समझ रहे हैं? अगर आपसे पूछे व्हाट इज tense, तो tense is the study of verb. Tense है क्या, समझ रहे हो क्या मेरे प्यारे बच्चों? Tense is the study of verb, कि यदि आप वर्ब की स्टडी कर रहे हो यानी आप tense पढ़ रहे हो।
मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक आपका हो जाता है। हर एक सेंटेंस अगर टिका हुआ है, अगर आपको किसी सेंटेंस का tense डिसाइड करना है तो आप उसकी वर्ब के बेसिस पर उसका tense डिसाइड करेंगे। आपका कभी भी सब्जेक्ट या फिर ऑब्जेक्ट से कोई ताल्लुकात नहीं होगा tense पहचानते समय। अगर आप सेंटेंस का tense पहचानना चाहते हैं तो प्यारे बच्चों आपको क्या देखना पड़ेगा, उसकी वर्ब। हेल्पिंग वर्ब क्या है, मेन वर्ब क्या है, इन दोनों को कॉम्बिनेशन जैसे आप देखोगे, इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन आपने देखा, यानी कि आपने tense पकड़ लिया सेंटेंस का। क्या पकड़ लिया बेटा जी, आपने tense पकड़ लिया। बात समझ में आ गई बेटा? अशोक राजपूत, ये चल तो रही है, और कौन सी तुम्हारी एयरफोर्स के लिए अलग से इंग्लिश थोड़ी बनेगी, जो बनी है वो आपके सामने। ठीक है जी, ये बात हो गई बेटा जी, डन। तो बेटा जी आपको बात समझ में आ गई, सेंटेंस का बेसिक क्या है, हमारे tense का बेसिक क्या है, ये हमारी सारी सारी बातें बेसिक पे हुई। आपने सीख लिया है। आपने यहाँ पे क्या सीखा, आपने सीधी सीधी सी एक बात सीख ली। और बात बेटा जी सीधी सी आपकी क्या रही कि भाई आपका अपने आप में यदि tense की मैं बात कर लूँ आपसे, चलिए तो आपने बेटा जी यहाँ पे सीखा क्या अभी तक, आपने सिंपल सी एक बात सीखी कि tense है क्या। तो tense is the study of verb. Verb का अध्ययन करना ही बेटा क्या कहलाया जाता है आपका, tense कहलाया जाता है। प्यारे बच्चों अगर वर्ब की बात करूं तो वर्ब को भी थोड़ा सीख लो हल्का सा बेसिक। बेटा वर्ब आपकी दो प्रकार की होंगी, एक तो होगी बेटा जी आपकी हेल्पिंग वर्ब और एक आपकी होगी बेटा मेन वर्ब। ध्यान से सुन लेना, बहुत इंटरेस्टिंग थ्योरी है ये। टीचर डायरेक्ट आते प्रेजेंट इंडेफिनिट tense पर टूट पड़ते हैं। मैंने अक्सर देखा है, अक्सर टीचर्स को देखा है पढ़ाते हुए, सीधा आते ही प्रेजेंट इंडेफिनिट tense पर आएंगे, ता है ती है ते है, और सीधा गाड़ी को आगे ले जाते हैं। ना तो आपको ये बताया जा रहा है कि tense चैप्टर क्यों बनाया, कैसे बना, कैसे काम करेगा, ये बेसिक क्लियर होता ही नहीं है बच्चे के। तो इसलिए बेटा पहले बेसिक अच्छे करो, जितनी मजबूत आपकी नींव होगी उतनी अच्छी आपकी इमारत बनाई जा सकती है। ठीक है, अगर नींव कमजोर रहेगी तो इमारत जैसे जैसे अच्छी बनाने की कोशिश करोगे ना, बड़ी बनाने की, ऊंची बनाने की कोशिश करोगे, तब फिर जो है इमारत में रिस्क बना रहेगा। बेटा देखो हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब, भाई वर्ब कितने प्रकार के, दो प्रकार की। बेटा जी हेल्पिंग वर्ब भी दो प्रकार की होती है, एक तो होती है बेटा आपकी प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब, क्या होती है बेटा, एक तो आपकी प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब होती है और एक होती है दोस्तों आपके मॉडल्स। दूसरे क्या होता है बेटा जी आपके होते हैं सीधे सीधे मॉडल्स। ठीक है, अब इन दोनों में क्या फर्क है, तो प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब का काम होता है बेटा टाइम ऑफ एक्शन दिखाना। क्या दिखाना बेटा जी आपका, टाइम ऑफ एक्शन दिखाना, कौन सा कार्य कब हुआ इस बात को दिखाएगी आपकी प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब। और बेटा मॉडल्स आपके दिखाएंगे लाडले मोड ऑफ एक्शन, यानी कार्य आखिरकार कैसे हुआ इस चीज को आपका कौन दिखाएगा बेटा, आपका दिखाएगा मॉडल्स। आ गई बात समझ में? फिर से सुन लो बेटा जी, जब भी कभी जब भी कभी आपको जो है ये बताना हो कि कार्य कब हुआ तो प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब आएगी, और बेटा जब कार्य कैसे हुआ इस बात को दिखाना है तो आपके मॉडल्स आएंगे। ठीक है, प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब पूरी इंग्लिश के अंदर केवल तीन हैं, डू, बी और हैज, इसके अलावा कोई भी हेल्पिंग वर्ब है ही नहीं इंग्लिश में, समझ रहे हो? कौन कौन से बेटा आपकी डू, बी और बेटा आपकी हैज। कौन कौन से प्यारे बच्चों आपकी डू, बी और आपकी हैज। और मॉडल्स तो लाडले सैकड़ों हैं। मॉडल्स क्या है? मॉडल्स तो आपके सैकड़ों हैं। जैसे मैंने आपके सामने लिखने का प्रयास किया बेटा, will, shall, can, could, may, might, will, would, सारे के सारे बेटा आपके क्या मॉडल्स हैं। ये बात क्लियर हुई? चलो जी बहुत बढ़िया, <clears throat> डन। ठीक है जी, ये बेटा आपकी हेल्पिंग वर्ब हो गई। हेल्पिंग वर्ब के अंदर भी आपकी दो तरह के हेल्पिंग वर्ब आपने सीखी, प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब और आपके मॉडल्स। प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब्स का काम क्या है बेटा जी? सीधा सीधा टाइम ऑफ एक्शन को दिखाना, और मॉडल्स का काम होता है बेटा मोड ऑफ एक्शन को दिखाना। प्यारे बच्चों यदि मेन वर्ब की बात आई तो मेन वर्ब ध्यान रखना, मेन वर्ब हमारी होती है बेटा एक्शन डिनोटिंग वर्ड। क्या होता है बेटा जी आपकी action denoting word. Action denoting words का मतलब हो गया बेटा सीधा सीधा कि एक ऐसा शब्द जिससे कार्य को आपने दिखाया, जिसको वास्तव में हम क्रिया बोलते हैं। ठीक है, इसकी सबसे अच्छी पहचान क्या बेटा, इसकी सारी सारी फॉर्म बन सकती है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बनेगी, जैसे सपोज दैट मैंने ले लिया बेटा गो, इसकी बेटा सेकंड फॉर्म भी आपकी बनेगी। गो की सेकंड फॉर्म क्या होगी बेटा जी आपकी वेंट। इसी की थर्ड फॉर्म भी बनाई जा सकती है, जैसे गो वेंट गोन हो गया आपकी। इसकी फोर्थ फॉर्म भी बनाई जा सकती है बेटा, जैसे कि आपकी गोइंग हो गया। और बेटा जी इसकी फिफ्थ फॉर्म भी बनाई जा सकती है, जैसे बेटा जी आपका क्या हो गया, गोज हो गया, जी ओ ई एस गोज हो गया। तो ये सारी सारी क्या है बेटा जी आपकी, ये आपकी मेन वर्ब की फॉर्म हो गई। मेन वर्ब वही है बेटा जिसकी आप फॉर्म चेंज कर सकें। ठीक है जी, मेन वर्ब कौन सी वर्ब होती है जिसकी बेटा फॉर्म चेंज आप कर सके। तो ये पूरी की पूरी बेटा हमारे tense की आपने थ्योरी क्लियर कर ली है। डन। <clears throat> थोड़ा सा हो सकता है अभी आपको ये बेसिक चीजें लग रही हो, लेकिन ये बहुत हेल्प करेंगे आपके आगे चल के। ठीक है जी, बेसिक सी बात क्लियर हुई सभी बच्चों को। मैं पढ़ा रहा हूं आपको tense. tense है क्या बेटा? सेंटेंस को बनाने के नियम कायदे कानून का एक पिटारा। ठीक है जी, tense है क्या? सेंटेंस को बनाने के नियम कायदे कानून का एक पिटारा। इस नियम कायदे कानून में दो चीजों का हमें ध्यान रखना है, एक तो आपका टाइम, दूसरा बेटा एक्शन। टाइम को दिखाते समय हम किसका इस्तेमाल करते हैं टाइम को दिखाने के लिए बेटा हेल्पिंग वर्ब का, और एक्शन को दिखाने के लिए हम किसका सहारा लेते हैं बेटा मेन वर्ब का। किसका लेते हैं मेरे दोस्त? मेन वर्ब का। हेल्पिंग वर्ब कितने प्रकार की होंगी? दो प्रकार की, प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब और आपकी मॉडल्स। प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब यानी बेटा टाइम ऑफ एक्शंस दिखाएंगी, मॉडल्स आपके मोड ऑफ एक्शन को दिखाएंगी। अब टाइम ऑफ एक्शन को दिखा रही है तो कितनी होंगी? डू, बी और आपकी हैज। कौन कौन से बेटा? डू, बी और आपकी हैज। मॉडल्स बहुत सारे होते हैं। मॉडल्स के साथ हमेशा वर्ब की बेसिक फॉर्म आती है, और अगर ये पैसिव में चली जाए तो बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। ये हम आगे चल के बेटा जी सीखने वाले हैं। डन डन बेटा, जोन अगर इंग्लिश आ रही है तो बिल्कुल हेल्पफुल है। डन, यहां तक की बात हमारी हुई क्लियर, कोई अभी तक बच्चे को डाउट था नहीं। अब मैं थोड़ा सा आपको आगे लेकर के चलता हूं बेटा मेरे, चलो थोड़ा सा आगे। ये बात आपको यहां तक तो कोई दिक्कत आ नहीं रही बेटा जी। अब मैं आपके सामने लेकर के चलता हूं थोड़ी सी बात सेंटेंस की। सेंटेंस की बात करने से पहले अब मैं आपको और थोड़ा सा आगे लेकर के सीधा आता हूं बेटा अब tense पे। अब बेटा मैंने सबसे पहला tense आपके सामने ले लिया है प्रेजेंट indefinite tense. ठीक है जी, अब बेटा जी मैं आपके सामने आया प्रेजेंट इंडेफिनिट tense पे। कौन से tense पे आया बेटा जी? प्रेजेंट इंडेफिनिट tense पे। ठीक है जी, अब ये बेसिक हमने सीख लिया भाई कैसे कैसे काम चलने वाला है। अब मैं सीधा आ गया आपके सामने बेटा प्रेजेंट इंडेफिनिट tense. ठीक है, प्रेजेंट इंडेफिनिट tense सबसे पहला tense, सबसे इंपॉर्टेंट tense, और मैं बोलूं बेटा जी तो अपने आप में backbone of whole tense, backbone of whole tense of the whole tense. समझ गए बेटा जी कितनी बड़ी एक मैंने बात लिखी है, backbone of the whole tense, यानी जितने भी आपके tense है उन सभी के जो अगर बैकबोन है ना, कोई रीढ़ की हड्डी है जो सबसे इंपॉर्टेंट है बेटा, वो आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट tense है। ऐसे मान लो जिसको प्रेजेंट इंडेफिनिट tense क्लियर है, यानी कि उसके अगर tense के टेन क्वेश्चंस का मैं टेस्ट लूं तो उसके लगभग पांच क्वेश्चन तो डन है, क्योंकि सारे के सारे जो मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन बेटा आपके यहीं से पुटअप होता है। आओ देखो, प्रेजेंट इंडेफिनिट tense यानी कि बेटा एक ऐसा tense जिसकी मदद से हम जो डेली बेसिस पर हमारी काम चल रहे हैं, जो हमारे डेली रूटीन में काम चल रहा है, कोई भी एक्शन है जो रिपीटेड एक्शन है, जो कि आपका हैबिचुअल एक्शन है, जिसमें कि आप बेटा इंफॉर्मेशन देने का काम कर रहे हो, जहां पे वास्तव में देखूं तो कोई काम हो ही नहीं रहा, ऐसी सारी सारी घटनाओं को दिखाने के लिए बेटा हम लेकर के आते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट tense. क्या लेकर के आते हैं मेरे प्यारे बच्चों? आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट tense. जैसे कि मेरे प्यारे बच्चों मैंने यहाँ पे बोला कि जब भी कभी बेटा आपको कोई रूटीन एक्शन दिखाना हो, कैसा एक्शन दिखाना हो प्यारे बच्चों, आपको कोई रूटीन एक्शन दिखाना हो या फिर आपको कोई रिपीटेड एक्शन दिखाना हो, कैसा एक्शन दिखाना हो दोस्त, आपको कोई रिपीटेड एक्शन दिखाना हो, या फिर मेरे प्यारे बच्चों आपको केवल और केवल इंफॉर्मेशन देनी हो, क्या देनी हो मेरे प्यारे बच्चों, आपको कोई भी कोई इंफॉर्मेशन देनी हो, या फिर बेटा आपसे मैं बोलूं यूनिवर्सल ट्रूथ स्टेटमेंट दिखाना हो, क्या दिखाना हो मेरे प्यारे बच्चों, आपको यूनिवर्सल ट्रूथ स्टेटमेंट दिखाना हो। मैं बोलूं बेटा आपसे सारी सारी बातें, मैंने बोला बेटा आपको कोई ना कोई फैक्ट दिखाना हो, ठीक है ना, कोई भी बेटा आपको फैक्ट दिखाना हो, या फिर मेरे प्यारे बच्चों आपको लाइव कमेंट्री दिखानी हो, समझ रहे हो बेटा जी, क्या दिखाना हो आपको, कोई लाइव कमेंट्री दिखाना हो। मेरे प्यारे बच्चों आपको कोई हैबिचुअल फैक्ट दिखाना हो, कैसा फैक्ट दिखाना हो बेटा, आपको हैबिचुअल फैक्ट दिखाना हो। प्यारे बच्चों आपको कोई इंपेरेटिव सेंटेंस बनाना हो, आप बोलोगे गुरुजी ये क्या लिख दिया इंपेरेटिव सेंटेंस, बताऊंगा बेटा मेरा, ठीक है। इन सभी के लिए बेटा एक ही tense बना है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट tense. आपके सामने इतनी सारी चीजें लिखी, आपने बोला सर क्या हो गया, नहीं मेरे भाई, एक एक पॉइंट पे बात करूंगा आपसे, एक एक पॉइंट पे, छोटी से छोटी बात पे आपसे बात करूंगा दोस्त, ठीक है ना, बिल्कुल परेशान ना होना लाडले, मेरी जिम्मेदारी है। ये बात समझ में आ रही है जी? ठीक है भैया, तो आपको एक बात तो क्लियर हो गई भाई इन सभी को देख करके, जो मुझे भी समझ में आता है कि भैया यहाँ पर जो मेरा काम चल रहा है ना, here the work goes on daily basis, here the work goes on daily basis as a routine, कि यहां पर जो बेटा मेरा कार्य चल रहा है ना वो डेली बेसिस पे एक रूटीन के तहत चल रहा है भैया। ठीक है जी, आई बात समझ में? बिल्कुल आई। अब इसको बनाने के लिए हमारी स्ट्रक्चर क्या रहनी चाहिए? भाई मन में तो क्वेश्चन उठता ही है कि सर स्ट्रक्चर क्या रखे। तो बेटा देखो, जब भी कभी जब भी कभी बेटा जी आप जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट tense की बात करते हो तो प्रेजेंट इंडेफिनिट tense के अंदर जो आपकी स्ट्रक्चर रहेगी, स्ट्रक्चर बेटा आपकी रहने वाली है कि सब्जेक्ट के साथ में या तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या फिर फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस के साथ बेटा आपका ऑब्जेक्ट। भाई हम ये करते हैं, ठीक है जी। क्या करने वाले हैं बेटा? तो सब्जेक्ट सब्जेक्ट के साथ में, मतलब सब्जेक्ट के साथ में बेटा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म के साथ बेटा एस या फिर ई एस के साथ बेटा जी हमारा ऑब्जेक्ट। आपके मन में फिर सैकड़ों सवाल उठेंगे, सर डायरेक्ट सेंटेंस पे ला करके टिका दिए हो, बेसिक नहीं पढ़ाए हो, ये तो सर आपने यूज लिख दिए, हमें इनसे क्या मतलब? बेटा होगा मतलब, एक एक को मैं पढ़ाऊंगा। आप बोलोगे सर फिर डायरेक्ट आप हमें दौड़ा रहे हो, बेटा दौड़ा नहीं रहा, अभी देखते जाओ, अभी तो गेम शुरू हो रहा है, ठीक है ना, गेम बेटा शुरू हो रहा है। प्यारे बच्चों मैंने ये जो स्ट्रक्चर बनाई, आप मुझे बता सकते हो ये स्ट्रक्चर किस चीज की है? क्यों मेरे दोस्त, ये जो मैंने स्ट्रक्चर आपके सामने बनाई, इस स्ट्रक्चर के बाद बेटा ये जो पूरा का पूरा बना, ये लाडले क्या कहलाएगा आपका? सेंटेंस। अब इस सेंटेंस के अंदर बेटा tense कहाँ है ये बताओ मुझे प्यारे बच्चों, इस सेंटेंस के अंदर tense कहाँ है? अगर मैं आपसे पूछ बैठूं, आप बोलोगे सर देखो tense यहां है, यहां सर ये जो we one और वी फाइव लिखा हुआ है ना, ये है इस सेंटेंस के अंदर का tense. ये क्या है मेरे प्यारे बच्चों, इस सेंटेंस के अंदर का tense. तो tense पे थोड़ा और भी बल दिया जाना चाहिए कि भाई सेंटेंस के अंदर tense तो आपने अलग से ले लिया सर, तो ये कैसे चलेगा भाई? ये पूरा का पूरा बेटा सेंटेंस है, शब्दों का पूरा समूह जो है इसे सेंटेंस बोलोगे, लेकिन इन शब्दों के समूह के अंदर जो वर्ब आई है बेटा मेरी, जो हेल्पिंग वर्ब आएगी, जो मेन वर्ब आएगी, वो ही तो tense है। सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट tense नहीं है बेटा जी, वो तो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट मिला करके हमारा एक सेंटेंस बन रहा है। भाई tense है क्या बेटा? tense अपने आप में सब आ, मतलब नियम कायदे कानून का एक पिटारा है, जिन नियमों के दम पे, जिन नियमों के आधार पे हम अपने सेंटेंस को बनाते हैं, वो है बेटा हमारा tense. लेकिन tense कभी सेंटेंस नहीं है, और tense के बिना सेंटेंस नहीं है, tense के बिना सेंटेंस नहीं बन सकता बेटा मेरे। तो इस तरीके से चीजें चल रही हैं। आप बोलोगे सर सब्जेक्ट के आधार पे आपने we one we five किया, ठीक है भैया, थोड़ा सब्जेक्ट को पढ़ा देता हूं। मेरे प्यारे बच्चों दुनिया के जितने भी सब्जेक्ट होंगे, ध्यान रखना दस से ग्यारहवां नहीं हो सकता कभी। पूरी दुनिया में जितने भी सेंटेंस बनेंगे और उन सभी सेंटेंसेस के जो सब्जेक्ट होंगे वो बेटा दो ही तरह के होंगे और दस ही होंगे। या तो ही होगा, शी होगा, इट होगा, या फिर बेटा दुनिया का किसी का कोई नाम होगा, मेरा या आपका किसी का भी, या फिर बेटा कोई बचा हुआ सिंगुलर होगा, ठीक है। और बेटा अगर ये प्लूरल हुआ तो लाडले आपका आई, आपका वी, आपका यू, आपका दे, या फिर आपका कोई प्लूरल होगा।
क्या होगा बेटा आपका कोई प्लरल सब्जेक्ट हो, जैसे बेटा टू बॉयज हो गया, ए बॉय हो गया, इस तरीके से। दुनिया में जितने भी सेंटेंस बनेंगे बेटा वो इन्हीं दस सब्जेक्ट से बनेंगे। विश्वास नहीं हो रहा तो आप सोच लो, सोच करके देख लो भैया, कोई सब्जेक्ट आपके दिमाग में आ रहा हो जिससे आपने आज तक सेंटेंस देखा हो, बताओ मेरे प्यारे बच्चों। सर एग्जाम्पल समझाओ बेटा, थोड़ा सा पेशेंस रख, हर चीज सिखाऊंगा, प्रीवियस ईयर भी करवाऊंगा, तुम ही से करवाऊंगा, थोड़ा पेशेंस तो रखो। अगर आज फिर तुमने पेशेंस नहीं रखा तो फिर दोबारा कभी ना कभी तुम्हें पढ़ना पड़ेगा। मैंने पहली क्लास के ऊपर टैग डलवा दिया, इस बार आखिरी बार हर चीज पढ़ाऊंगा जीरो से जीरो। जिस बच्चे को पढ़ना है हार्दिक स्वागत है बेटा, लेकिन थोड़ा सा अब की बार पेशेंस रख के चलो, ठीक है ना। महल कभी भी एक दिन में नहीं बनता, महल को बनने में हमेशा घर के कंपैरिजन में ज्यादा समय लगता है। थोड़ा सा शिद्दत से पढ़ो, मजा आ जाएगा। प्यारे बच्चों, आप सभी ने सोच लिया होगा मनी मन में, आप मुझे बताइए क्या बेटा दुनिया का कोई भी सब्जेक्ट इन दस सब्जेक्ट के अलावा ग्यारहवें सब्जेक्ट से बनाया जा सकता है? बताओ भैया, आ रहा है क्या कुछ मन में? कोई भी दुनिया का सेंटेंस जो आपके मन में आ रहा है, क्या इन दस के अलावा ग्यारहवें सब्जेक्ट में है? नहीं हो सकता, मतलब ही नहीं। पूरी इंग्लिश यार इन दस सब्जेक्ट पर टिकी हुई है। आप बेटा ये दस सब्जेक्ट में जो स्टार्टिंग के पांच है, ये सारे के सारे अपने साथ में लेंगे वर्ब, सिंगुलर वर्ब। क्या लेंगे मेरे प्यारे बच्चों अपने साथ में? सिंगुलर वर्ब, ठीक है जी। ये सारे के सारे कैसी वर्ब लेंगे बेटा? सिंगुलर वर्ब। और ये जो बचे हुए पांचों सब्जेक्ट है बेटा, ये सभी के सभी लाडले अपने साथ में लेंगे प्लरल वर्ब। बच्चा एक कह रहा है सर नोट्स बनाएं क्या? बेटा कोई जरूरत नहीं, एक शब्द भी मत लिखो, आप बस दिमाग पे लिख लो। मेरे पास कोई कॉपी है क्या, या किसी चीज से मैं देख के थोड़ी पढ़ा रहा हूं, बिल्कुल आपके सामने एज यूजुअल हूं, पढ़ा पा रहा हूं ना, दिमाग पे लिखा है। नोट्स तो ना जाने कितनी बार बना ले, नोट्स वोट्स से हटो, सबका समाधान मैं दे दूंगा, इसकी पीडीएफ ज्यों की त्यों दे दूंगा, ज्यों की त्यों पढ़ाई हुए की। लेकिन अभी बेटा केवल और केवल आप पढ़ो, कोई नोट्स नहीं करना, कुछ नहीं बनाना, बस दिमाग पे लिखो ज्यादा ज्यादा चीजें। प्यारे बच्चों, ये आपके सिंगुलर सब्जेक्ट थे, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हमेशा वर्ब भी कैसे आते हैं? Singular verb. अब लाडले अगर ये प्लरल सब्जेक्ट थे तो वर्ब भी कैसी आई? Plural verb. अब जो बोलने जा रहा हूं उसे ध्यान सुन लो, दुनिया में जैसा सब्जेक्ट वैसी वर्ब, ये हर बात हर कोई बच्चा जानता है कि सर अगर सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो वर्ब भी सिंगुलर आएगी, सब्जेक्ट प्लरल होगा तो वर्ब भी हमारी प्लरल आएगी। लेकिन अगर सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब है तो हेल्पिंग वर्ब को सिंगुलर या प्लरल बनाएंगे। अगर सेंटेंस के अंदर हेल्पिंग वर्ब है तो हेल्पिंग वर्ब को सिंगुलर या प्लरल बनाएंगे, और यदि अगर हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो सीधा मेन वर्ब को सिंगुलर या प्लरल बनाएंगे। लेकिन अगर हेल्पिंग वर्ब है तो मेन वर्ब को टच मत कर देना, अगर हेल्पिंग वर्ब है तो आप मेन वर्ब को टच नहीं करोगे। ठीक है, समझाता हूं बेटा मेरे प्यारे बच्चों, मैंने आपके सामने हेल्पिंग वर्ब की बात कही थी।
दोबारा से वहीं पे लाके खड़ा कर दूंगा जहां से शुरू किया था आपको। बेटा हेल्पिंग वर्ब की आपसे मैंने बात कही थी और मैंने आपसे बोला था कि प्यारे बच्चों पूरी इंग्लिश के अंदर तीन ही हेल्पिंग वर्ब है, एक तो डू है, एक बी है और एक बेटा हैज है। कौन कौन से हेल्पिंग वर्ब है लाडले? पूरी इंग्लिश के अंदर तीन ही हेल्पिंग वर्ब है। कौन कौन से बेटा जी आपकी? एक तो डू है, एक बेटा आपकी बी है और बेटा जी एक आपकी क्या है, हैज है। एक तो आपकी डू हो गई, एक आपकी क्या हो गई बेटा बी हो गई और एक आपकी क्या हो गई बेटा जी आपकी हैज हो गई। ठीक है, इनको समझो बेटा, जो डू वर्ब है बेटा हमारी हेल्पिंग वर्ब, इसकी जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है ये होती है बेटा आपकी डू। इसी की जो प्यारे बच्चों सेकंड फॉर्म होती है वो होती है बेटा हमारी डिड। इसी की बेटा थर्ड फॉर्म क्या होती है आपकी डू डिड डन होती है बेटा। इसी की फोर्थ फॉर्म जो होगी साथियों, इसी की फोर्थ फॉर्म हो जाएगी बेटा आपकी डूइंग, यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। और इसी की जो वी फाइव यानी फर्स्ट फॉर्म में ऐसी ई एस आप लगाओगे तो बेटा ये हो जाएगी डज। क्या हो जाएगी लाडली आपकी? हो जाएगी डज। इसी प्रकार से अगर मैं आपके सामने बी की बात करूं, किसकी बेटा बी की बात करूं, तो बी की फर्स्ट फॉर्म क्या होती है आपकी इज आर एम. क्या होती है बेटा आपकी इज आर या फिर मेरे प्यारे बच्चों आपकी एम। सेकंड फॉर्म होती है बेटा जी आपकी वाज या फिर आपकी वर। थर्ड फॉर्म आपकी क्या होती है बेटा जी आपकी होती है बीन। फोर्थ फॉर्म आपकी क्या हो जाएगी बेटा जी आपकी बीइंग हो जाएगी। और फिफ्थ फॉर्म बेटा आपकी क्या हो जाएगी, फिफ्थ फॉर्म बेटा जी आपकी क्या हो जाएगी, फर्स्ट और फिफ्थ बेटा आपकी सेम ही रहने वाली है, is R M, is R M. ठीक है जी, फर्स्ट और फिफ्थ को मैंने सेम रख लिया, हालांकि इसके अंदर वेरिएशन आएगा, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बदलेंगे। और भैया जो हैज है, हैज की फर्स्ट फॉर्म हमारी क्या होगी बेटा, हमारी होगी लाडले हैव. सेकंड क्या होगी बेटा आपकी हेड। थर्ड फॉर्म भी क्या होगी बेटा आपकी हेड। फोर्थ फॉर्म हमारी क्या हो जाएगी हैविंग। और लास्ट फॉर्म हो जाएगी बेटा आपकी हैज। ये पूरी की पूरी हेल्पिंग वर्ब है, पूरी इंग्लिश इस पर टिकी हुई है। जिसको ये चीजें क्लियर है उसे कोई कुछ भी मतलब कि बहला नहीं सकता, फुसला नहीं सकता, उसे कोई एग्जामिनर कंसेप्ट से डिगा नहीं सकता, उसका क्वेश्चन गलत नहीं हो सकता। समस्या ये है 90% बच्चे इन बेसिक चीजों पे कभी ध्यान दिए ही नहीं, सीधे गए ता है ती है ते हैं और tense पढ़ के आगे बढ़ गए, ऐसे tense पास होने लगे तो यार हर किसी की इंग्लिश स्ट्रॉन्ग ना हो जाए भाई, थोड़ा तो बुद्धि लगाते। ये होती है बेटा आपकी हेल्पिंग वर्ब। प्यारे बच्चों आप इन हेल्पिंग वर्ब में भी विशेष करके बुद्धि लगा लेना जो मैं बोलने जा रहा हूं। हेल्पिंग वर्ब सिंगुलर प्लुरल की अगर आपसे बात की जाए, क्या बेटा आपकी सिंगुलर प्लुरल की अगर बात की जाए, सिंगुलर प्लुरल की बेटा अगर बात की जाए, प्यारे बच्चों सिंगुलर प्लुरल की बात की जाए किसकी, हेल्पिंग वर्ब की, तो सिंगुलर प्लुरल में केवल ये हो सकता है बेटा कि यहां पे मैंने लिया आपके सामने सिंगुलर और ये ली बेटा मैंने आपके सामने प्लुरल। ठीक है, सिंगुलर में बेटा क्या क्या आता है आपका, इज आता है बेटा जी, आपका वाज आता है और बेटा आपका हैज आता है। और प्लुरल के अंदर दोस्त आपका आर आता है बेटा जी, आपका वर आता है और बेटा जी आपका हैव आता है। एक बेसिक बात तो हो गई है। मैंने अभी एक बात आपसे बोली थी, याद करो जल्दी से, कि अगर सेंटेंस के अंदर हेल्पिंग वर्ब ना दी हुई हो, अगर सेंटेंस के अंदर हेल्पिंग वर्ब ना दी हुई हो तो हम मेन वर्ब में ही जो है इसको मेन वर्ब को सिंगुलर या प्लुरल बनाते हैं। कैसे बनती है बेटा, तो ध्यान रखना, अगर हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो हम जो है बेटा मेन वर्ब में क्या काम करते हैं बेटा जी, हम मेन वर्ब में एस या फिर बेटा ई एस लगाते हैं और मेन वर्ब हमारी कैसी हो जाती है दोस्त, हमारी सिंगुलर वर्ब बन जाती है। कैसी वर्ब बन जाती है बेटा जी, हमारी सिंगुलर वर्ब बन जाती है। बात समझ में आई कि मेन वर्ब में बेटा जी यदि आपने कभी भी एस या ई एस का यूज किया तो मेन वर्ब हमारी बेटा कैसी हो जाएगी, हमारी हमारी बेटा कैसी हो जाएगी, सिंगुलर हो जाएगी। यदि आपने कभी भी मेन वर्ब में एस या ई एस लगाई तो मेन वर्ब आपकी कैसी हो जाएगी, आपकी सिंगुलर हो जानी है। आ रही है बात समझ में? यही बात मैंने यहाँ लिखी। एक बेसिक एग्जांपल देने जा रहा हूं जो आपने सबसे पहली बार जब आप स्कूल गए थे तब आपने सीखा था। याद करो बेटा, आपके टीचर ने जब प्रेजेंट इंडेफिनिट tense पढ़ाया था, आपको पढ़ाया होगा बेटा ही गो या फिर गोज टू स्कूल, या फिर आपको पढ़ाया गया होगा सब्जेक्ट ही she it और दे के साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस, तो उसकी वजह यही थी। ठीक है बेटा। फिर मैंने लाडली यहाँ पे आपके सामने एक एग्जाम्पल दिया, मैंने बोला भाई दे गो या गोज टू स्कूल। बेटा देखना यहां से कैसे कैसे क्वेश्चन निकालता हूं। अभी बेसिक पे खड़ा हूं, tense ढंग से शुरू भी नहीं हुआ, लेकिन आप क्वेश्चंस को देखने का प्रयास कीजिए। बताओ बेटा पहले में क्या आने वाला है, पहले क्वेश्चन बेटा क्या आने वाला है आपका, ही गो या गोज टू स्कूल, ही गो या फिर बेटा गोज टू स्कूल। बताओ क्या आएगा, ही गो या गोज टू स्कूल। प्यारे बच्चे क्या आएगा, सोचो सोचो सोचो। बहुत बढ़िया, सबका आंसर आने लग गया। मैंने बोला था बेटा जैसा सब्जेक्ट वैसी वर्ब, जैसा सब्जेक्ट वैसी वर्ब। सब्जेक्ट क्या है बेटा आपका, ही। मैंने आपको खुद से भी पढ़ाई है बात कि ही आपका कैसा सब्जेक्ट है बेटा, सिंगुलर सब्जेक्ट है। कैसा सब्जेक्ट है बेटा आपका, एक तरीके से सिंगुलर, तभी तो सिंगुलर वर्ब ले रहा है। अब जैसे आप यहाँ हेल्पिंग वर्ब तो बेटा है नहीं कोई, हेल्पिंग वर्ब तो है नहीं। जब हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो मेन वर्ब को सिंगुलर प्लूरल बनाऊंगा, और मेन वर्ब को सिंगुलर बनाने के लिए क्या करना पड़ता है, एस या ई एस लगाना पड़ता है। तो यहाँ पे आपको बेटा क्या आने वाला है, आपका गोज आने वाला, ठीक है। दे कैसा है बेटा, प्लुरल है। अब जब प्लुरल है तो बेटा वर्ब भी प्लुरल, अब गोज तो सिंगुलर हो गई, लेकिन आपको प्लुरल चाहिए तो क्या है बेटा आपका गोज आ गया। क्या है बेटा आपका गोज आ गया। तो इसी कैटेगरी में एक काम ना कर दूं भैया कि यहाँ पे बेटा डज लिख दूं, भाई डज सिंगुलर हो गया क्योंकि ई एस लगा दिया, और बेटा डू को यहाँ लिख दूं क्योंकि ई एस नहीं लगाया तो बेटा प्लुरल हो गई आपकी। यहां तक तो बात ठीक है। अब मैंने यहीं पे क्वेश्चन फिर बदला, मैंने बोला भैया ही ही डू या फिर बेटा डज नॉट गो या फिर प्यारे बच्चों आपका गोज टू स्कूल, पहला एग्जाम्पल बेटा मेरे। फिर लाडले मैंने एक और एग्जाम्पल आपके सामने दे दिया, मैंने आपसे बोला दे डू या फिर डज नॉट गो या फिर गोज टू स्कूल। हाँ जी, अब आंसर करना, देखो कौन बच्चा जल्दी आंसर करेगा बेटा, जल्दी आंसर करना और फोकस यहां रखना। असली लड़ाई तुम्हारी यहां है, तुम्हें पता है tense वर्ब से बनता है। बताओ जल्दी से, बेसिक पे काम देखूं कितने बच्चों का किया हुआ है।
बताइए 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 जल्दी से, क्या होने वाला है बेटा आपका? आप बोलोगे सर ही ही हमारा सिंगुलर है, तो बेटा वर्ब भी कैसे आएगी? सिंगुलर। आप बताओ बेटा डू या डज, तो आप बोलोगे सर एस या ई एस लगानी पड़ेगी, सर लगा दी तो बेटा डज आ गया। अब मेरे प्यारे बच्चों जब आपने हेल्पिंग वर्ब को ही सिंगुलर या प्लुरल बना दिया तो क्या मेन वर्ब को भी सिंगुलर बनाओगे? कभी नहीं, नेवर। ध्यान रखना, अगर हेल्पिंग वर्ब के साथ ट्रीटमेंट हो गया तो मेन वर्ब पे हमें नहीं जाना है। अगर हेल्पिंग वर्ब को आपने सिंगुलर या प्लुरल बेटा बना दिया तो आप मेन वर्ब पे नहीं जाओगे, यानी मेन वर्ब की कौन सी फॉर्म आई? First form. फिर यहां देखो बेटा दे, अब दे प्लुरल है तो हेल्पिंग वर्ब भी क्या है बेटा? प्लुरल। जब हेल्पिंग वर्ब आपने ऑलरेडी सिंगुलर प्लुरल कर ली तो आप मेन वर्ब के साथ कुछ नहीं करोगे। मेन वर्ब कौन सी आएगी बेटा आपकी? गो आएगी। कौन सी आएगी मेरे दोस्त आपकी? गो आएगी। यानी कि कहने का मतलब क्या है कि सेंटेंस के अंदर बेटा अगर डू आ गया, डज आ गया, या फिर लाडले आपका जो मान के चलो आगे चल के डिड पढ़ाऊंगा, तो हमेशा मेन वर्ब की कौन सी फॉर्म आने वाली है? First form. हमेशा मेन वर्ब की कौन सी फॉर्म आने वाली है आपकी? First form. इस बात को ध्यान रखना। बहुत मजेदार सेशन होंगे, हर चीज बिल्कुल जीरो पर ले जा ले जाके सिखाऊंगा। फिर कह रहा हूं बेटा अगर हेल्पिंग वर्ब को सिंगुलर प्लुरल बनाया तो मेन वर्ब को टच नहीं करोगे, और अगर हेल्पिंग वर्ब है ही नहीं तो मेन वर्ब के साथ आप खेलोगे। कैसे खेलोगे भैया? कि आप जो है सेंटेंस के अंदर सीधा सीधा सा जो क्वेश्चन को देख लोगे कि अगर हेल्पिंग वर्ब है ही नहीं तो भैया सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप मेन वर्ब को सिंगुलर या प्लुरल बेटा बना लोगे। आ रही बात समझ में? चलो ये बात आपको आज बढ़िया से क्लियर हुई। मैं बात किसकी कर रहा हूं बेटा? मैं तो बात अभी सेंटेंस की कर रहा हूं, ठीक है। हेल्पिंग वर्ब पढ़ाते हुए आगे निकल गया था। ये देखो बेटा सब्जेक्ट सारे सारे ये हो गए, सब्जेक्ट के साथ बेटा वी वन या फिर लाडले वी फाइव। तो ये जो बेटा आपके सारे के सारे सब्जेक्ट ये वाले थे, इन सभी के साथ में कौन सी वर्ब आएगी बेटा जी? जल्दी बोलो जल्दी बोलो। प्रेजेंट इंडेफिनिट में आप बोलोगे सर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या फिर ई एस, यानी कि हमारी वर्ब कैसी आई बेटा? हमारी सिंगुलर वर्ब आई, ठीक है। लेकिन अगर ये सारे के सारे सब्जेक्ट बेटा जी आपको मिल गए तो इन सभी के साथ बेटा वर्ब कौन सी आएगी लाडले? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। कौन सी आएगी बेटा? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। कौन सी आएगी बेटा? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। यानी कि वर्ब कैसे आएगी बेटा आपकी आएगी प्लुरल। डन। तो ये आपने बेसिक सी चीजें सीखी प्रेजेंट इंडेफिनिट tense की। डन है बात? सर आपके सारे वीडियो कहाँ मिलेंगे बेटा? प्लेलिस्ट बनी हुई है, प्लेलिस्ट बनी हुई है प्यारे बच्चों, परेशान ना हो। तो इन सभी के साथ सिंगुलर वर्ब, इन सभी के साथ बेटा आपके प्लुरल वर्ब, ठीक है जी। इस तरीके से आपका काम चलने वाला है। प्रेजेंट इंडेफिनिट के बेसिक पे अभी हम खड़े हुए हैं। हमने भी प्रेजेंट इंडेफिनिट यानी कि सबसे पहला जो सेंटेंस का प्रकार है, सबसे पहली बार हम सेंटेंस किसकी मदद से बना रहे हैं? प्रेजेंट इंडेफिनिट की मदद से। यानी कि हम ऐसी बात कर रहे हैं जिसमें कि हम routine action, repeated action, information देने का काम कर रहे हैं, यूनिवर्सल ट्रूथ स्टेटमेंट दिखा रहे हैं, कोई अन्य फैक्ट है, लाइव कमेंट्री दिखा रहे हैं, हैबिचुअल फैक्ट दिखा रहे हैं, इंपेरेटिव सेंटेंस दिखा रहे हैं। इसके अलावा बेटा कई चीजें मैं यहाँ पे आपको देने जा रहा हूं। डन।
बात समझ में आ गई? तो इस लेवल पर बेटा जी हमें चीजें सीखते चलना है। अभी मैंने हेल्पिंग वर्ब पे काम किया है और थोड़ा सा मेन वर्ब पे काम किया है, तो आपको पता चला प्रेजेंट इंडेफिनिट tense कैसे हमारा काम करने वाला है। ठीक है जी, चलो यहां तक अभी कोई दिक्कत आपको किसी बच्चे को आई है नहीं, इजीली आपने चीजें यहां तक बनाई हैं, कोई इश्यू आपको एक परसेंट भी बेटा जी नहीं आया। डन। चलो अभी इसी से आगे की जो बात है बेटा जी वो मैं आपसे फिर करूंगा। इसके जो जू की त्यू पीडीएफ, देखो ये जो मैंने पढ़ाया, इस पढ़ाए हुए की पीडीएफ दोस्त मैं आपको दे दूंगा। कैसे मिलेगी? एप्लीकेशन इंस्टॉल करके। जैसे आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करोगे दोस्त, तो आप देखो इंस्टॉल करने के बाद लिंक लगा हुआ है कमेंट बॉक्स में। सबसे मेन चीज कमेंट बॉक्स में जो लिंक है उस पर लिंक क्लिक करके आपने एप्लीकेशन इंस्टॉल किया। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे देखो ये रहा होम। इससे आगे का tense बेटा कल भी पढ़ाऊंगा मैं, ठीक है, इससे आगे कल पढ़ाऊंगा बेटा। ये रहा होम, होम के बराबर बेटा कम्युनिटी का ऑप्शन, कम्युनिटी पे क्लिक करना। जब कम्युनिटी पे क्लिक करोगे तो ऊपर आएगा एक्सप्लोर ग्रुप का ऑप्शन, एक्सप्लोर ग्रुप पे क्लिक करना बेटा। ये मेरा पर्सनल ग्रुप है प्यारे बच्चों, english by shanu sir. आपका जो भी डाउट है, आपको मेरे से बात करनी है, कोई क्वेश्चन पूछना है, कुछ भी पूछना है, यहाँ आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको one to one personally reply करूंगा। यहाँ पे बेटा पीडीएफ मैं आपके यहाँ पिन कर दूंगा, ठीक है जी। इस पढ़ाए हुए की पीडीएफ दोस्त मैं आपको पिन कर दूंगा, ठीक है। इसके साथ में एक बात और मैं आपको बता दूं, जो बच्चा ये चाहता है कि सर मुझे इंग्लिश से लगता है डर, तो बेटा मेरे कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स और बुक अवेलेबल है भाई, हमारे एप्लीकेशन पर भी अवेलेबल है बेटा, फ्लिपकार्ट पर भी अवेलेबल है, ठीक है। ये बेटा मेरे कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स हैं, नोट्स को आप खुद देख सकते हो, जिस अंदाज में पढ़ा रहा था बिंदास होकर अपना मस्त मूड के साथ, उसी अंदाज में बेटा मैंने पूरे नोट्स अपने हाथ से लिखे हैं। ऐसा नहीं है किसी टीचर से मैंने या किसी बच्चे से लिखवाए हैं। सबसे मेन चीज़ क्या है, मेरे हाथ से लिखे हुए नोट्स हैं। एक एक बात को बेटा खुद से, हर चीज़ को समझाते हुए बेटा मैं आगे बढ़ाऊं, हर चीज़ बेटा मेरे खुद से लिखी गई है। देखो ये मैंने tense के नोट्स आपके सामने दिए, जो आपको tense पढ़ाया था बिल्कुल उसी अंदाज में देखो नोट्स हैं, यानी कि जो मैं चीज़ें आपको पढ़ा रहा हूँ पूरी की पूरी चीज़ें बेटा आपको इन नोट्स के अंदर मिल जाएंगी, जिससे आपका बेटा समय बचेगा और आपकी क्वालिटी अच्छी होगी, ठीक है ना। जो क्वालिटी ऑफ लर्निंग है वो बढ़ेगी और जो बेटा आपका टाइम है वो बेटा घटेगा। आपका पूरा पूरा ध्यान केवल पढ़ने पे होना चाहिए। मेरे साथ आपको बेटा पढ़ना है, ठीक है। हर दिन शाम का पाँच बजे का टाइम आप मेरे लिए निकालिए। मेरी जिम्मेदारी है मात्र और मात्र दो से तीन महीने लास्ट कह रहा हूं, उससे पहले पहले बेटा आपकी पूरी इंग्लिश मैं तैयार कराऊंगा, बढ़िया वाली तैयार कराऊंगा, और आपको क्वेश्चंस भी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी, और आपके मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस भी और लेटेस्ट क्वेश्चंस भी, वो सब बेटा आपके सामने क्लियर करूंगा। लेकिन पहले पूरा चैप्टर की थ्योरी पढ़ाऊंगा, कंसेप्ट आपको सिखाऊंगा, आपको योग्य बनाऊंगा, फिर उसके बाद बेटा आपको मैं क्वेश्चंस करवाऊंगा, ठीक है जी। तो बेटा ये मेरे पूरे हैंड रिटन नोट्स हैं जो कि मार्केट में भी अवेलेबल है, यानी फ्लिपकार्ट पर भी और बेटा हमारे एप्लीकेशन पर भी, ठीक है। इसके साथ बेटा नोट्स के साथ साथ बेटा ये बुक है हमारी। बुक के अंदर क्या है ऐसा कि मैं आपको कह रहा हूं बेटा ये ग्रामर, वोकैब, कॉम्प्रिहेंशन और इकसठ प्रैक्टिस सेट सब कुछ है।
2010 से 2022 तक का आपका कंप्लीट प्रीवियस ईयर पेपर्स है। पेपर क्या मतलब 2010 से 2022 तक जितने भी आज से आज तक एसएससी ने क्वेश्चन पूछे, चाहे वोकैब के हो, चाहे ग्रामर के हो, चाहे कॉम्प्रिहेंशन के हो, वो सभी बेटा आपको इसमें टॉपिक वाइज मिल जाते हैं, हर चैप्टर के अंदर मिल जाते हैं। और पूरी इंग्लिश में बेटा हर चैप्टर के पहले बेसिक क्वेश्चन, फिर एवरेज क्वेश्चन, फिर एडवांस क्वेश्चन, फिर मिसलेनियस, और फिर आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चैप्टर के अंदर आपको मिलते हैं 2010 से 2022 तक के सभी question pre plus mains level के। ठीक है, पूरी वोकैब बेटा इसमें आपको डे वाइज मिलती है, ट्री मेथड से मिल जाती है, रूट वर्ड से मिल जाती है, यानी कि बुक आपको खुद बोलेगी आपको पढ़ना कितना है। ठीक है भाई, तो ये सारी सारी चीजें बेटा आपके लिए अवेलेबल है, अपने आप में रामबाण है। सबसे गजब की बात, जैसे आपका सिलेबस पूरा होगा आप भागोगे प्रैक्टिस सेट की तरफ। सर मुझे प्रैक्टिस सेट लगाना है, तो बेटा प्रैक्टिस सेट के लिए भी नहीं भागना है। प्रैक्टिस सेट मैंने अपनी इसी बुक के अंदर कवर कर रखे हैं। 61 प्रैक्टिस सेट है बेटा इसके अंदर, जिसमें 20 बिल्कुल आसान वाले, 20 आपके एवरेज वाले और 21 बेटा आपके एडवांस लेवल के प्रैक्टिस सेट बेटा जी इसके अंदर अवेलेबल है। ठीक है भाई, अब ये बेटा आपको कैसे मिलेगी, कहां से मिलेगी, वो मैं आपको हिंट दे देता हूं। बेटा आपको क्या काम करना है, जैसे आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करोगे भाई, जैसे आपने एप्लीकेशन को बेटा इंस्टॉल किया, भाई लिंक लगा हुआ है, लगा हुआ है कमेंट बॉक्स में, जैसे आप बेटा एप्लीकेशन को इंस्टॉल करोगे तो बेटा एप्लीकेशन कुछ इस तरीके की हमारी ओपन हो जाएगी। ठीक है जी, जैसे बेटा एप्लीकेशन ओपन हुई तो आप जाना बेटा नीचे स्टोर पे। ठीक है, सबसे कोने में बेटा ऑप्शन मिलेगा स्टोर का। जैसे आप स्टोर पे जाओगे बेटा, स्टोर पे जाने के बाद बेटा आप जाना बुक्स में। ठीक है, और जैसे ही आप गए बेटा बुक्स में, बुक्स की कैटेगरी में जाते ही आपको हमारी सभी बुक्स मिल जाएंगी। इसमें बेटा आप थोड़ा सा सर्च कर लेना शानू सर बुक, या फिर बेटा थोड़ा सा अगर आप जैसे स्क्रॉल करोगे ना ऊपर की तरफ, देखो ये रहा मेरा कॉम्बो, इन दोनों बुक्स का बेटा कॉम्बो यहाँ अवेलेबल है। पाँच सौ नौ रुपये में बेटा दोनों है। लेकिन थोड़ा सा और आपके लिए मैं सुविधा दे देता हूँ, थोड़ा सा अगर आपने सावधानी बरती और आपने बेटा कूपन कोड यूज कर लिया, क्या मेरे प्यारे बच्चों कूपन कोड आपका रहने वाला है क्या, अभी मैंने लिखा भी था, याद आ रहा है किसी बच्चे को, मैंने पीपीटी में भी लिख दिया था। कूपन कोड है बेटा आपका Y seven ninety five S, यदि आपने लगाया तो मात्र और मात्र आपका ये कितने रुपए के रह जाएंगे, चार सौ सत्तानवे रुपये में बेटा ये दोनों के दोनों बुक्स आपके घर पहुंच जाएंगे। लेकिन फिर कह रहा हूं सावधानी जरूर बरतना, Y seven ninety five S discount code लगा लेना, ताकि ये जो हमारा सॉफ्टवेयर है ये आपके ज़्यादा पैसे कट ना कर ले, वरना सीधा पाँच सौ नौ रुपये के आसपास कट कर लेगा। क्या कोड बताया बेटा मैंने आपको, Y seven ninety five S. ठीक है, मात्र चार सौ सत्तानवे रुपये में बेटा आपके घर पे जो है दोनों बुक्स पहुंच जाएंगी, सारे के सारे चार्जेस इसमें इंक्लूड हैं। और फिर कह रहा हूं बेटा, अगर आपने इनसे पढ़ाई करी, पूरे चैप्टर्स में आपको पढ़ा ही रहा हूं, हर चैप्टर को पढ़ाऊंगा, थ्योरी बिल्कुल मत लिखो अपने हाथ से, सारी चीजें आपको मैंने पहले लिख के आपके घर पहुंचा दी। ठीक है, आपने इस चैप्टर से मतलब इस नोट से थ्योरी पढ़ी चैप्टर की, तुरंत जैसे आपने पढ़ी तुरंत इस चैप्टर से लगाना चैप्टर को यहाँ से प्रैक्टिस करो। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है आपके, एवरेज है, एडवांस है, मिसलेनियस है, फिर प्रीवियस ईयर है, यानी कि हर चैप्टर कम से कम 300 से 400 क्वेश्चन और छोटे छोटे एक्सरसाइज में बटे हुए हैं, तो आपको करने में मजा आएगा, आप बोर हो ही नहीं सकते। ठीक है जी, एक बात तो बेटा आपकी ये हो गई। ठीक है, अगर कोई बच्चा ऐसा है कि ऑनलाइन पेमेंट नहीं कर सकता, सर हमें तो दिक्कत आती है, तो बेटा फ्लिपकार्ट पर जाकर के आप लिख सकते हो Shanu sir, S H A N U, Shanu sir लिख देना मात्र, तुरंत आपको ना फ्लिपकार्ट पर ये मेरी बुक शो हो जाए तो बात रही। ट्रेंडिंग में चल रही है अभी तक भी बुक, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया आपका प्यार मुझे मिल रहा है। ठीक है जी, ये बात हो गई बेटा। दूसरी बात, जिस बच्चे को इंग्लिश एकदम जीरो से सीखनी है भाई, बिल्कुल जीरो से सीखनी है बेटा, तो हमारा सीजीएल सीएचएसएल का फाउंडेशन बैच भी हमारा चल रखा है। और इसी के साथ साथ बेटा अभी जो हमारे काफी सारे बैच आए हुए हैं, ठीक है, टायर टू का बैच हो गया हमारा, सीजीएल सीएचएसएल फाउंडेशन बैच है दोस्त हमारा। इसके साथ अभी जीडी वाली वैकेंसी आई हुई है, तो जीडी पे आप टारगेट कर सकते हैं। देखो बेटा ये जीडी का वर्दी बैच, जीडी कांस्टेबल वर्दी बैच जो हमारा बेटा कल से ही शुरू हुआ है, बारह सितंबर से, सॉरी कल का आज हमारी पहली क्लास जाने वाली, आज से ही शुरू हुआ है दोस्त। तो आप बेटा इसमें भी ध्यान से जुड़ सकते हैं। अगर आप जीडी फाउंडेशन बैच में जुड़ते हो तो बेटा यहाँ पर आपको कूपन लगाना है वाई सेवन नाइन्टी फाइव। जैसे आप लगाओगे मात्र आपको पाँच सौ चौहत्तर रुपये में कंप्लीट जीडी का कोर्स अवेलेबल हो जाएगा। क्या डिस्काउंट कोड था बेटा? वाई सेवन नाइन्टी फाइव। क्या है बेटा आपका? वाई सेवन नाइन्टी फाइव। एक बार विश्वास करके बेटा जी आप इसमें जुड़ जाइए, मेरी जिम्मेदारी है, एक परसेंट भी आपको दिक्कत नहीं आएगी, पूरी की पूरी गारंटी बेटा मेरी होगी। ठीक है बेटा जी, क्या कोड है आपको? Y seven nine five. Book के लिए क्या था बेटा आपका? Y seven ninety five S book के लिए है भाई, ठीक है। और बेटा इसके लिए क्या है बेटा? वाई सेवन नाइन्टी फाइव। ईमानदारी के साथ एक बार विश्वास करके जुड़िए, हमारी जिम्मेदारी, कोई दिक्कत बेटा आपको नहीं आएगी। ठीक है बेटा जी, कल फिर मिलता हूं आपसे सेम टाइम सेम जगह। तब तक के लिए बेटा बढ़िया से रहो, खुश रहो, बिंदास रहो। अभी मेरी क्लास है पेड, ठीक है, मिलता हूं आपसे छह बजे। बाय बाय बेटा, लव यू ऑल, ध्यान रखना। अगर क्लास अच्छी लगी हो बेटा लाइक करना, क्लास के बाद अगर कोई दिक्कत आई हो तो ऑफलाइन कमेंट कर देना, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। ठीक है जी, bye bye, take care, love you all, जय हिंद।